नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस video में हम डिस्कस करेंगे कि systane ultra eye drop का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, systane ultra eye drop को आंखों में कैसे डालना चाहिए और systane ultra eye drop की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि systane ultra eye drop को आंखों में डालते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। systane ultra eye drop का उपयोग आंखों में सूखापन यानी आंखों की ड्राइनेस को ठीक करने के लिए systane ultra eye drop का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा आंखों में कोई चोट लगने पर या आंखों में कोई इन्फेक्शन होने पर भी doctor systane ultra eye drop को आंखों में डालने की सलाह दे सकते हैं, क्योंकि systane ultra eye drop आंखों में जलन और खुजली होने से बचाव करती है और आंखों में नमी को बनाए रखती है। systane ultra eye drop में आर्टिफिशियल आंसू होते हैं जो हमारी आंखों में नमी को बनाए रखते हैं और आंखों में इन्फेक्शन को होने से रोकते हैं। आंखों की लेसिक सर्जरी या कैटरेक्ट सर्जरी होने के बाद भी डॉक्टर आंखों में सूखापन और इन्फेक्शन को रोकने के लिए systane ultra eye drop को डालने की सलाह दे सकते हैं। इसके अलावा systane ultra eye drop आंखों में लालपन और सूजन को भी कम करने में मदद करती है। आंखों में सूखापन होने पर आंखों में जलन होना, आंखों में दर्द होना, आंखों का लाल होना, आंखों की दृष्टि धुंधली पड़ जाना, आंखों में भारीपन महसूस होना, आंखों में किरकिरी महसूस होना, थोड़ा सा काम करने पर ही आंखों में थकान होना, पढ़ने या कंप्यूटर पर काम करने में परेशानी होना, आंखों में या आंखों के आसपास चिपचिपे म्यूकस का जमाव होना आदि लक्षण आंखों में सूखापन होने पर हो सकते हैं। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो systane ultra eye drop की वजह से अभी तक कोई सीरियस साइड इफेक्ट्स नोटिस नहीं किए गए हैं, लेकिन systane ultra eye drop को आंखों में डालने के बाद आंखों की दृष्टि कुछ समय के लिए धुंधली हो सकती है। यदि किसी व्यक्ति को systane ultra eye drop को आंखों में डालने के बाद आंखों में जलन, खुजली और आंखों में लालपन की समस्या ज्यादा होती है या लगातार बनी रहती है, तो ऐसी स्थिति में आपको डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि आपका doctor systane ultra eye drop को बंद करने की सलाह दे सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि systane ultra eye drop को कितनी बार आंखों में डालना रिकमेंडेड होता है। ज्यादातर व्यक्तियों को doctor systane ultra eye drop को दिन में तीन से लेकर चार बार आंखों में डालने की सलाह देते हैं, लेकिन systane ultra eye drop की डोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको systane ultra eye drop को आंखों में डालने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना न भूलें।
अब हम डिस्कस करेंगे कि systane ultra eye drop को आंखों में डालते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। systane ultra eye drop को आंखों में डालने के बाद systane ultra eye drop के ढक्कन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए और systane ultra eye drop की बोतल की चोंच को कभी भी उंगली या हाथ से नहीं छूना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने की वजह से आंखों में इन्फेक्शन हो सकता है। systane ultra eye drop की बोतल को एक बार खोल लेने के बाद systane ultra eye drop की उस बोतल का उपयोग एक महीने के अंदर कर लेना चाहिए और systane ultra eye drop की खुली हुई एक महीने से पुरानी आई ड्रॉप को आंखों में नहीं डालना चाहिए। Systane ultra eye drop pregnant महिलाओं और गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी systane ultra eye drop का उपयोग करना सुरक्षित है। इसलिए जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को systane ultra eye drop को आंखों में डालने की सलाह दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका systane ultra eye drop से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।